ये आया लिंगराज टेंपल। ये देखिए, ये सारे के सारे देखिए शिवलिंग के आकार में बनाए गए हैं ना, ये ये लिंगराज टेंपल है। लिंगराज टेंपल कहां पर है? असम में, वेस्ट बंगाल में, आंध्र प्रदेश में या फिर उड़ीसा में? किस स्थान पर लिंगराज टेंपल स्थापित है? बहुत बढ़िया भाई। तो लिंगराज टेंपल की अगर मैं बात करूंगा तो इसकी स्थापना कहां पर हुई है यार? ये उड़ीसा में है। और इसको किस राजा ने बनवाया था? ययाति वन। इस राजा का नाम है ययाति वन। कितने हो गए हमारे पास मंदिर? अभी मुझे लगता है हमारे पास में 10 से 12 मंदिर हो चुके हैं ना, ठीक है, 20 मंदिर है हमारे पास टोटल, 12 हो गए। अच्छा देखिए, कैलाश टेंपल की अगर मैं बात करूं, कैलाश टेंपल किस गुफाओं में है? अजंता में है, एलोरा में है, एलिफेंटा में है, टाइगर में है। आपको इसमें भी कंफ्यूजन होता है, एलोरा केव्स में कितने मंदिर हैं, कौन से मंदिर हैं, इसमें भी कंफ्यूजन रहता है ना। अभी हम लोग क्लियर करते हैं, देखिएगा <clears throat> किसमें है ये, किस गुफाओं में आएंगे। देखिए यार, ये आ जाती हैं आपकी एलोरा की गुफाएं होती हैं। एलोरा की गुफाएं कहां पर हैं? औरंगाबाद है ना महाराष्ट्र में, वहां से लगभग 20-25 किलोमीटर दूर ये एलोरा की गुफाएं हैं। आपसे बोलेगा कि ये किसने बनवाई, तो कोई इसका आंसर नहीं है, रीजन है उसका। ये राष्ट्रकूटाज ने भी बनवाई है, ये राष्ट्रकूटाज ने भी बनवाई है, चालुक्याज ने भी बनवाई है, और भी दो तीन डायनेस्टीज हैं, सबने थोड़ी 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 बनवाई है। किसी ने यहां पर जैन टेंपल बनवाए हैं, किसी ने यहां पर आ, क्या बोलते हैं बुद्ध टेंपल बनवाए हैं, किसी ने यहां पर हिंदू टेंपल बनवाया है। यहां हिंदुज्म भी है, बुद्धिज्म भी है, जैनिज्म भी है, राष्ट्रकूटा ने भी बनवाया है, चालुक्या ने भी बनवाया है, इन सब ने बनवाया है। इसीलिए कोई एक नाम कभी भी एलोरा केव्स किसने बनवाई आपको नहीं मिलेगा। हां, एलोरा केव्स के अंदर जो हिंदू मंदिर है जिसका नाम है कैलाश मंदिर, यह किसने बनवाया है, तो <clears throat> ये किस धर्म से एसोसिएटेड है, ये आप बता सकते हैं। तो यहां पर क्या हुआ था, क्योंकि इतने सारे धर्म एक साथ हैं, इसीलिए 1993 में यूनेस्को ने, 1983 में यूनेस्को ने इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया था। 1983 में यूनेस्को ने इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया था। कैलाश मंदिर, ये भगवान शिव को डेडिकेटेड है। ये बात समझ आ गई बढ़िया से, शाबाश। चलिए वेरी गुड यार, ठीक है, आइए और आगे आते हैं। <clears throat> दिलवाड़ा का जैन टेंपल, यार ये दिलवाड़ा का जैन टेंपल कहां पर है जानते हैं? अच्छा, ये तो सीधे सीधे बता दिया गया यार ये तो। ये आप लोगों को हमने जब ज्योग्राफी पढ़ाई है तो आपने बताया है उसमें कि दिलवाड़ा का जैन टेंपल किस जगह पर किस जगह पर स्थापित है। यार ये माउंट आबू, माउंट आबू पे क्या है, अरावली हिल्स है। अरावली हिल्स में एक हिल स्टेशन है जिसको बोलते हैं माउंट आबू, यानी आबू पर्वत। तो आबू पर्वत है क्या? अरावली पर्वत श्रृंखला का सबसे ऊंचा पर्वत जो है उसको बोलते हैं आबू पर्वत। और आबू पर्वत को ही अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं माउंट आबू। और माउंट आबू क्या है? यह प्रसिद्ध जैन तीर्थ स्थल है। यहां पर मंदिर बने हुए हैं, दिलवाड़ा जैन टेंपल, पांच मंदिर बने हुए हैं, पांच प्रकार के मंदिर बने हुए हैं, अलग अलग मंदिर बने हुए हैं। समझ आ गया? तो दिलवाड़ा जैन टेंपल कोई एक नहीं है, यह पांच मंदिरों का मिलन, इसको दिलवाड़ा जैन टेंपल बोलता है, कोई एक नहीं होता है। चलिए अब ये बताइए, अच्छा कौन बनवाएगा, कौन सी डायनेस्टी बनवाएगी इसको?
कौन सी डायनेस्टी बनवाएगी इसको? या सीधी सी बात है, ये गुजरात में है। गुजरात में मैंने एक डायनेस्टी बोली थी, कौन सी है? सोलंकी राजा। तो सोलंकी डायनेस्टी के राजाओं ने इनको बनवाया है। कभी एक ने बनवाया, कोई पाँच टेंपल है, किसी एक राजा ने कोई बनवाया, दूसरा किसी ने बनवाया, तीसरा किसी ने बनवाया। अब ये जो पाँच है मैं इसमें नहीं बता रहा हूँ, एक विमल राजशाही है, एक आपका पार्श्वनाथ मंदिर है, लेकिन वो फिर पीसीएस में हो जाएगा। पीसीएस में एग्जैक्टली ये पूछता है कि बताओ ये वाला मंदिर किसने बनवाया। एसएससी में आपका इतना डीप नहीं आएगा, एसएससी में यहीं तक रहेगा वो कहाँ पर है और किस वंश ने बनवाया, किसको डेडिकेटेड है ये, इससे ज्यादा नहीं पूछेगा आपसे। <clears throat> फिर खजुराहो टेंपल की अगर मैं बात करूँगा तो यार ये किस रूलर ने बनवाया था, ये आपने सुना होगा खजुराहो टेम्पल्स के बारे में, ये देखा वो देखा, एक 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 एड आता है टीवी के ऊपर, तो <clears throat> ये कहाँ पर है ये, शाबाश, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या कहानी है। हाँ, जो मैं आपसे ग्रेनाइट की बात कर रहा था ना, ग्रेनाइट इसमें बना हुआ है। खजुराहो की खासियत यह है, ये मध्य प्रदेश में छतरपुर एक जगह है, वहाँ पर है ये, और ये ग्रेनाइट पे बना हुआ है यार ये। तो आप सोच के देखो कि मध्य प्रदेश का छतरपुर एरिया, यहाँ पर कौन लोग रूल कर रहे थे यार? यहाँ पर प्रतिहार, यानी जो गुर्जर होते थे ना, गुर्जर प्रतिहार, तो प्रतिहार लोग रूल कर रहे होते थे, जो आज के टाइम मतलब गुर्जर प्रतिहारी बाद में जाकर के राजपूत बने। तो चंडेला डायनेस्टी भी इन्हीं को बिलोंग करती है, है ना। तो चंडेला डायनेस्टी भी राजपूत डायनेस्टी होती है। तो ये बेसिकली उस एरिया में चंडेलाज रूल करते थे, उन्होंने बनवाया था ये, मध्य प्रदेश के छतरपुर एरिया में है ये। आइए और आगे बढ़ते हैं हम लोग। भगवान शिव को समर्पित एक नटराज टेंपल है यार ये। नटराज टेंपल कहाँ पर एसोसिएटेड है? नटराज का मतलब एक नृत्य मुद्रा होती है भगवान शिव की, उसको नटराज बोलते हैं ये। तो ये एक हिंट दे दे रहा हूँ आपको इसके बारे में। यहाँ पर एक हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे, एक हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे, उनसे मिलता जुलता नाम है इनका। एक फाइनेंस मिनिस्टर थे, उनसे मिलता जुलता नाम है इनका। तमिलनाडु में यह जगह है चिदंबरम। तो चिदंबरम में भगवान शिव का ये मंदिर है। और नटराज क्या होता है? भगवान शिव की जो नृत्य मुद्रा है, यानी जिसमें वो डांस करते हुए दिखाए जाते हैं। डांस का मतलब ये नहीं कि वो नृत्य कर रहे हैं, इसका मतलब ये है वो रौद्र रूप होता है, यानी कि वो एक एंगर का रूप होता है उसमें। So it's it's a form in which he went out his anger, उसको बोलते हैं नटराज मुद्रा। बहुत खुशी में या बहुत गुस्से में, दोनों में करते हैं खाली बस। आओ, तो गुस्से में उसी का नाम तांडव हो जाता है, खुशी में उसको नटराज मुद्रा बोल देते हैं। इनमें से बताइएगा, इनमें से कौन सा एक गुप्ता मंदिर नहीं है? देखिए गुप्ताज बड़े इंपॉर्टेंट है, तो इनके मंदिर भी बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। दशावतार मंदिर, केंद्रीय महादेव मंदिर, विष्णु मंदिर या पार्वती मंदिर, इनमें से कौन सा मंदिर जो है ये गुप्ताज का नहीं माना जाता है? ये आप नहीं जानते होंगे, ये बात मैं जानता हूँ। देखो यहाँ पर आप खुद सोच के देखिए, दिमाग लगाइए। अभी मैंने आपसे क्या बोला? अच्छा देखो, अगर आपको नहीं आता है, मैं आपको बता रहा हूँ एलिमिनेशन, ये मैंने क्वेश्चन जानबूझ कर डाला था आपको एलिमिनेशन सिखाने के लिए। सोचो गुप्ता रूलर एक चीज हो गई, अब बताओ गुप्तास जो थे यार, इनमें से कहाँ पर रूल नहीं कर रहे थे यार?
चंडेलास थे ना भाई यहां पर, यहां तो चंडेलास थे। तो ये जो मंदिर है केंद्रीय महादेव मंदिर, ये चंडेलास ने बनवाया है। चंडेलास इसका मतलब ये भी समझ में आ रहा है ये भी महादेव का मंदिर है, नटराज भी महादेव, ये नटराज कह रहा हूं, इसके पहला जो मंदिर हमने देखा था वो भी महादेव का मंदिर था, यानी ये महादेव के भक्त थे चंडेलास। चलिए भाई फिर आते हैं सिखों का पवित्र धार्मिक स्थल जो गोल्डन टेम्पल है यार, ये ये किसने बनवाया था? गुरु रामदास, गुरु अमरदास, गुरु अर्जुन देव या गुरु तेग बहादुर? किसने बनवाया था सिखों का ये पवित्र स्थल? तो यार ये जो स्वर्ण मंदिर है ये बनवाया गया था किसके द्वारा? ये आ जाएगा आंसर मेरा गुरु अमरदास या अर्जुन देव। हाँ यहां पे <laughs> गड़बड़ ना करना भाई, या गड़बड़ ना करना। इसी को क्या बोलते हैं? इसी को हरमिंदर साहिब भी बोलते हैं, या हरमिंदर साहिब, दरबार साहिब, गोल्डन टेम्पल, ये सारे इसी का नाम है। हरमिंदर साहिब, दरबार साहिब, गोल्डन टेम्पल, ये सारे इसी का नाम है। तो क्या आ जाएगा? इसकी खासियत क्या है यार, जानते हैं इसकी खासियत क्या है? इसकी खासियत यह है कि इस टेम्पल में चार दरवाजे हैं। जैसे मान लीजिए ये टेम्पल है ना, तो यार ये एक है, ये एक टेम, ये एक दरवाजा है, ये एक दरवाजा है, ये एक दरवाजा है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, चार धर्म होते थे उस समय पर जब ये मेनली बनाया गया था। इन चार दरवाजों देने का मेन तारतम्य ये है, मेन पर्पस ये है कि यहां पर किसी भी धर्म का व्यक्ति गुरुद्वारे के अंदर आ सकता है, उसको कोई रोक टोक नहीं होगी। तो ये किसने बनवाया था? ये सिखों के पांचवें गुरु जो हैं, कौन? ये है गुरु अर्जुन देव, इन्होंने बनवाया था। आंसर गुरु अर्जुन देव आ जाएगा। यहां चार मंदिर हैं और चा, चार चार गेट हैं। चारों का मतलब चार धर्म को सिग्निफाई करता है कि किसी भी गेट से कोई भी व्यक्ति आ सकता है, किसी भी धर्म का हो वो चलेगा। महाबलीपुरम में रथ मंदिर है, मैंने आपको बताया था रथ मंदिर, ये देखिए ये है। तो यार एक होता है इसमें धर्मराज युधिष्ठिर रथ, एक होता है भीम रथ, एक होता है अर्जुन रथ, इस तरीके से यहां रथ के नाम होते हैं। तो ये किसने बनवाया था यार, ये कौन ऐसे लोग थे जो कि पांडवों को पूछते थे? ये आ जाएगा पल्लव रूलर है नरसिम्ह वर्मन। पल्लव रूलर अपने नाम के आगे वर्मन इस्तेमाल किया करते थे, तो यह आ जाएगा नरसिम्ह वर्मन। इसमें क्या करा गया है, महाभारत की कहानियां दर्शाई गई हैं। सोचिए शिल्पकारिता उस समय कितनी अच्छी होती होगी कि पूरे पूरे मंदिर में कहानियां हैं। माने आप दीवार के ऊपर आपको, आप जानते हैं कोलोसियल ऑफ रोम देखने चले जाएंगे साहब, कहां जा रहे हैं? हम जा रहे हैं अभी अभी हमारी शादी में जा रहे हैं, रोम घूमने जा रहे हैं, वहां क्या है? फिर फोटो देखेंगे, oh my God that looks so ravishing, all the entire churches are basically they are decorated with these things, they I have huge respect for those, but the point is we miss out on our Indian architecture as well. आप सोचिए महाभारत की पूरी पूरी कहानियां दीवारों के ऊपर लिखी हुई हैं यहां पर, कितना बढ़िया है, वो भी जरूर देखें, लेकिन एक बार इधर भी देखें आकर के कि यहां कितनी अच्छी अच्छी चीजें हैं यहां पर। तो ये नरसिंह वर्मन ने क्या कराया है, रथ टेम्पल में क्या है, यहां पर महाभारत और इन सब की पिक्चर्स पूरी एक एक चीज शिल्पकारिता में दिखाई गई है, भगवान शिव की बातें सारी बताई गई हैं।
चलो पीडीएफ भी मिलेगा, क्लास ही में याद करा देते हैं ना, काय का क्या करना है यहीं याद करा देंगे, मैक्सिमम चीजें याद होंगी। अभी रिवीजन लूंगा, आप कहोगे ओ ये तो याद है सब कुछ। चलो शबरीमाला टेम्पल, अभी यहां पर बवाला हुआ था, है ना, शबरीमाला टेम्पल 10 साल से लेकर, अच्छा ये जो बवाला था ना थोड़ा सा अपने को कम समझ में आया, बताते हैं क्यों, अभी बात करेंगे आपसे। पहले बताइए किसको डेडिकेटेड है। देखिए सबरीमाला टेम्पल है लॉर्ड अय्यप्पा को डेडिकेटेड है, लॉर्ड अय्यप्पा। और यहां पर क्या हुआ आपको यह बताता हूं। यहां पर सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन फाइल करी गई कि साहब राइट टू इक्वालिटी कहता है संविधान का आर्टिकल नंबर 15, संविधान का आर्टिकल नंबर 15 कहता है कि आप पांच आधार के ऊपर आप कभी डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। स्त्री पुरुष, आप हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई रिलीजन के आधार पर, आप काले हैं गोरे हैं किस नस्ल के हैं इसके ऊपर, आप पैदा कहां हुए हैं इसके ऊपर, प्लेस ऑफ बर्थ के ऊपर नहीं हो सकता, आप स्त्री हैं या पुरुष हैं इसके ऊपर नहीं हो सकता। तो बेसिकली क्या होता है, पांच आधार, caste creed race religion sex place of birth, ये पांच रिलीजन चीजें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर आप कभी भी आप भेदभाव नहीं कर सकते। छठी चीज आप आराम से भेदभाव करिए। मान लीजिए अभी मैंने आपसे बोल दिया, मैंने भेदभाव करना हो ना, मैं बोल दूं ऐसा है इस क्लास में खाली वही पढ़ेंगे जिन्होंने इस समय चप्पल पहन रखी है। आप सुप्रीम कोर्ट चले जाइए, आप बोले साहब इन्होंने हमको मना कर दिया हमको पढ़ने से, इन्होंने हमारे संग भेदभाव किया है। सुप्रीम कोर्ट बोलेगा आपने भेदभाव किया, मैं बोलूंगा हां भेदभाव किया है मैंने। बोलेगा आर्टिकल 15 का वायलेशन है, मैंने बोला आर्टिकल 15 का वायलेशन नहीं है क्योंकि पांच चीजों में भेदभाव नहीं कर सकता हूं। छठी चीज चप्पल नहीं पहनी है तो नहीं पढ़ाऊंगा, मैंने तो छठी चीज इन्वेंट करी है उस पर भेदभाव किया, मैं कर सकता हूं उसके ऊपर। पॉलिटी कहती है, संविधान बोलता है ये बात। तो आर्टिकल 15 के तहत क्या है, स्त्री पुरुष के नाम पे भेदभाव नहीं कर सकते हैं भारत में रह करके कहीं पर भी। इस मंदिर में क्या था, 10 साल से लेकर के 50 साल तक की महिलाएं जो हैं, जो मेंस्ट्रुएटिंग फेज में होती हैं, यानी फर्टिलिटी फेज में होती है। फर्टिलिटी फेज का मतलब कि अगर मान लीजिए उस समय, अगर मान लीजिए उनके जो ओवम प्रोडक्शन शुरू हो जाता है, ओवम क्या होता है, फीमेल एग होता है जिसमें जनने की पावर होती है, यानी प्रोजेनी पैदा करने की, यानी व्यक्ति पैदा करने की पावर होती है, लेकिन वो पावर पूरी कब होती है, जब वो स्पर्म से मिलता है। तो अब ये जो एज होती है जिसमें ओवम प्रोडक्शन शुरू होता है, 10 साल से लेकर 50 साल तक, 50 साल के बाद मेनोपॉज हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो इस एज की महिलाएं इस मंदिर के अंदर एंटर नहीं कर सकती, सिर्फ पुरुष ही एंटर कर सकते हैं, और महिलाएं को 50 से ऊपर होना चाहिए। तो ये लॉर्ड अय्यप्पा को है, ये डेडिकेटेड है। लेकिन क्या ये सुप्रीम कोर्ट के, क्या ये भारत के संविधान का वायलेशन नहीं है? है। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसको हटा दिया, इस आर्टिकल को, इस, इस, इस पर्टिकुलर रूल को। और यहां बड़ी कहानी हुई थी इस चीज को लेकर के। तो ये कहां पर है, केरला में, कर्नाटका, तेलंगाना। आंसर मेरा क्या आ जाएगा, ये साहब केरला में है ये। अच्छा अब देखिए, मैंने आपसे एक छोटी सी चीज कही थी यार, मैंने आपसे क्या करा था <laughs> जब मैंने आपसे कहा था देखिए ये छोटी सी चीज ना हमको थोड़ा सा समझना पड़ेगा या शायद उसको और डीपली जानना पड़ेगा। इसके दो एस्पेक्ट हैं, अब आपको बताता हूं ऐसा हुआ क्यों है। आपको सुन के कैसा लग रहा है, बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेटरी लग रहा है नहीं, कि how discriminatory it is against the women, कि महिलाओं को ना जाने देना। भाई एक तरफ तो हम देवी कामाख्या की पूजा करते हैं, यानी एक तरफ हम फर्टिलिटी की देवी की पूजा करते हैं, हम पूरा मेला लगाते हैं, अंबुबाची मेला लगाते हैं हम, और दूसरी तरफ हम यहां पर जाने नहीं दे रहे हैं। आपको सुनकर लग रहा होगा कि यार ये कितना खराब है। अब सुनिए ऐसा रीजन क्या होता है इसका, क्यों ऐसा बोलते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूं क्या सही है क्या गलत है, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। मेरा काम, मैंने आपको पहले भी बताया था, मेरा काम ना तो एनडीटीवी बनना है, ना मेरा काम जी न्यूज बनना है। यानी मेरा काम आपके दिमाग में ओपिनियन फ्रेम करना नहीं है, मेरा काम डीडी न्यूज बनना है। माने कि आप तक बात पहुंचा देनी है और आपको इतना समझदार बना देना, आपका विवेक इतना डेवलप कर देना कि आप अपने आप सोच पाए। ओपिनियन बनाना मेरा काम नहीं है। सुनिए होता क्या है, इस मंदिर का जो कंस्ट्रक्शन है वो इस तरीके से करा गया है। प्राचीन काल में ऐसे बहुत सारे मंदिर बनाए गए हैं जो नेगेटिव एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं। That's true. प्राचीन काल में ऐसे बहुत सारे मंदिर, देखिए हमारी जो साइंस है, जो हिंदू माइथोलॉजी है, वो बहुत सारे साइंटिफिक चीजों से बैक्ड है। तो ऐसे बहुत सारे मंदिर बनाए गए हैं जहां पर लोग आकर के अपनी नेगेटिव एनर्जी हटा सकते हैं। उन मंदिरों का नेगेटिव एनर्जी क्या है यार, मतलब क्या, कुछ नहीं, सिर्फ एक एनर्जी तो है, वाइब्रेशन ही तो है। तो उन मंदिरों को बनाया ही ऐसा गया है कि नेगेटिव एनर्जी रोक सके अपने पास में, उसको बाहर ना जाने दे, आदमी आकर के अपनी नेगेटिव एनर्जी हटा दे। तो बहुत सारी नेगेटिव एनर्जी वहां पर लोग हटाने आते हैं अपनी। अब ऐसे में जो फर्टिलिटी वाली महिलाएं होती हैं, फर्टिलिटी की एज में महिलाएं होती हैं, उनके एम्ब्रियो के ऊपर फर्क पड़ सकता है इस प्रकार की एनर्जी पे, उनकी एम्ब्रियो के ऊपर फर्क ना पड़े क्योंकि उनके पेट में बच्चे होते हैं, हो सकते हैं, क्योंकि वो 12 साल, आपको पता है पहले 12 साल में बच्चे जो लड़कियां हैं वो माएं बन जाती थी, ऐसा करके 48 साल 50 साल तक रहती थी। तो एम्ब्रियो के ऊपर फर्क ना पड़े, इसलिए एंसेस्टर्स ने ऐसा किया था कि भाई यहां पर महिलाओं का प्रवेश इस मंदिर में वर्जित किया था, नहीं तो महिलाओं की तो पूजा भी होती है मंदिरों में। तो इस, ये एक कारण है जिस वजह से इसको वर्जित किया गया था। बट then constitution की लाइंस पे ये खरा नहीं उतर रहा था, जो कि सही बात है कि खरा तो नहीं उतर रहा था। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज को बोला कि नहीं, हम कॉन्स्टिट्यूशन को मानेंगे, आर्टिकल 15 को मानेंगे, ना कि हम उस माइथोलॉजी को मानेंगे या जो साइंटिफिक रीजन जो अपना लिखा गया माइथोलॉजी में उसको मानेंगे। तो ये उसका कारण था लॉर्ड अयप्पा की पूरी कहानी कि क्यों मन, मंदिर में जाना क्यों बैन है, यह भी जानना जरूरी है, यह नहीं कि सिर्फ बैन है। ठीक है, आइए नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट पर आते हैं, अगली कहानी देखते हैं हम लोग। आप लोगों को यहां तक समझ आ रहा है अच्छे से? भैया आप लोगों के संग एक घंटा कब बीत जाता है हमको पता नहीं चला यार, रुकना जरा एक सेकेंड, ठीक है। आओ देखो, हमको पता नहीं चलता चला कि आप लोगों के संग समय कब बीत गया। Thank you so much for providing me that time of the day wherein I am completely relaxed when I am discussing things with you, when I am teaching you up. This is the best time of the day यार। सुबह का साढ़े छह बजे, दोपहर का मतलब सुबह का साढ़े नौ बजे, और ये इस समय। इसमें इसमें इस लेक्चर में एक खासियत होती है, मैं पूरे दिन बहुत सारे काम होते हैं, बहुत सारी चीजें, एक छोटी सी टीम मिलकर बहुत सारी चीजें समेट रही है और अच्छे से बेस्ट से बेस्ट करने का कोशिश कर रही है, तो बहुत सारी कभी-कभी थोड़ी-थोड़ी टेंशन भी हो जाती है। और ये एक मेरा स्ट्रेस बस्टर, स्ट्रेस रिलीवर होता है ये सेशन मिल करके, क्योंकि इतने सारे लोगों से एक साथ मिलना होता है। तो thank you so much for that यार। आइए चलिए खत्म कर रहे हैं हम लोग, मुश्किल से पांच सात मिनट का बाकी है। नाउ कौन से राज्य में, इनमें से कौन सा राज्य कर्ना, कौन सा मंदिर कर्नाटक राज्य में स्थित नहीं है? विरूपाक्ष मंदिर, रंगस्वामी मंदिर, पद्मनाभ स्वामी मंदिर या फिर गोमतेश्वर मंदिर। अगर मैं इसमें से बात करूं तो बताइएगा कौन सी चीज होगी, इनमें से कौन सा ऐसा मंदिर होगा जो कि यहां पर आ, नहीं सिचुएटेड है?
आंसर, हाँ जी ठीक है। देखिए सिंपल सी बात है यार, ये पद्मनाभ स्वामी टेंपल यार ये तो बहुत फेमस है। ये कहां पर है Padmanabha Swamy temple? Very very famous temple, it is located in Kerala. बाकी ये विरूपाक्षा, रंगस्वामी, गोमतेश्वर, ये कौन से राज्य में है यार? ये ये सारे के सारे मंदिर कर्नाटका में है। ये ये सारे के सारे मंदिर जो है ये कर्नाटका में है। और ये किसमें है? पद्मनाभ स्वामी का मंदिर, मतलब भी यही होता है क्या, ये लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड है। देखिए मैं आपको बताता हूं, हमारे वहां भारत में मैक्सिमम मंदिर जो है आपको साउथ में स्पेशली लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड मिलेंगे, क्योंकि Lord Vishnu is considered as the one जो कि अलग अलग फॉर्म में अवतार लेते हैं। इट इज बिलीव्ड कि अवतार का मतलब यह होगा कि ह्यूमन मैनिफेस्टेशन करते हैं और इन लोगों के जो दुख होते हैं वो हरते हैं। इट्स अ काइंड ऑफ कि एक व्यक्ति है जो कि आकर के सबकी समस्याओं को दूर कर रहा है, यानी लाइक अ हीरो। तो इसलिए मैक्सिमम रेवरेंस उनके लिए मिलता है आपको। आइए और आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, यहां पर आ रहे हैं बद्रीनाथ मंदिर किस राज्य में है? ब्यूटीफुल मंदिर यार, ब्यूटीफुल टेंपल यार। Once you will go there you will fall in love with the temple. I have gone there. Kedarnath, Badrinath, Gangotri, ये तीन धाम की यात्रा होती है, बड़ी प्यारी होती है ये। तो देखिए दो नदियां हैं, अलकनंदा और भागीरथी, ये, और यहां से निकलती है गंगा। ये जो होता है ये होता है क्या, ये आपका देवप्रयाग, ये होता है आपका देवप्रयाग। गंगा निकलती है देवप्रयाग से, भागीरथी और अलकनंदा, ये जो अलकनंदा है यहीं पर क्या है, अलकनंदा में ही, अलकनंदा नदी के किनारे ही आपका बद्रीनाथ मंदिर स्थित है। तो ये कहां पर है? उत्तराखंड में, अलकनंदा नदी के किनारे ही आपका बद्रीनाथ मंदिर है। इसको क्या मानते हैं? देखिए वैसे तो इसको त्रावणकोर के राजाओं ने बनवाया है, लेकिन ऐसा मानते हैं केदारनाथ और बद्रीनाथ दोनों को ही पांडव जो थे, पांच पांडव, जब वो अपना राज्य छोड़ करके चले गए थे और छुपे हुए थे, छुपे क्या बेसिकली वो किसी के सामने नहीं आ रहे थे, दुनिया को लग रहा था कि वो मर गए हैं, तब उन्होंने भगवान शिव की पूजा करने के लिए एक केदारनाथ मंदिर का कंस्ट्रक्शन करा था, उन्होंने शिवलिंग रखा था, बाद में मंदिर तो बाद में बना है, शिवलिंग रखा था, और एक बद्रीनाथ में शिवलिंग रखा था, तो वहां पर वो पूजा करते थे भगवान शिव की, ऐसी मान्यता है। मल्लिकार्जुन स्वामी मंदिर यार ये किस नदी के तट के ऊपर स्थित है? मल्लिकार्जुन स्वामी, तो मल्लिकार्जुन का मतलब जानते हैं क्या होता है? आप लोगों के लिए होमवर्क है, बड़ा प्यारा सा मतलब है इसका, मल्लिकार्जुन स्वामी। इसका मेन रीजन ये है यार कि ये इसको दक्षिण का कैलाश बोला जाता है और ये बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है ये। तो ये बेसिकली भगवान शिव का पर्यायवाची भी है मल्लिकार्जुन, ये भगवान शिव का पर्यायवाची होता है। ये आंध्र प्रदेश में, बताओ आंध्र प्रदेश में कौन सी नदी आती है? कृष्णा, गोदावरी, कावेरी या फिर तुंगभद्रा नदी? कौन सी नदी आती है यार? ये कृष्णा नदी है जो कि मल्लिकार्जुन स्वामी टेंपल इसके किनारे है। And that wraps up your entire temple. बोलो जी बढ़िया, ठीक है। अरे <laughs> तो देखिएगा, तो अभी क्या करेंगे यार, इसको बोलते हैं, ये हमारे लिए क्या होता है, ये पूरा हमारा टेम्पल्स रैप हो गया।